नमस्कार, मैं doctor Shilpa Yadav, assistant professor botany, government Dungar college, Bikaner. आज हम Gymnosperm के जनरल करेक्टर्स, अनावृत बीजी के सामान्य लक्षण के बारे में अध्ययन करेंगे। स्पर्मेटोफाइटा, जो डिवीजन स्पर्मेटोफाइटा है, इसका अर्थ है स्पर्मा मतलब सीड और फाइटॉन मतलब प्लांट। ऐसे प्लांट्स जो सीड बियरिंग हैं वो स्पर्मेटोफाइटा डिवीजन के अंदर रखे गए हैं। इस डिवीजन को दो उप डिवीजन्स में डिवाइड किया गया है। डिवीजन को दो सब डिवीजन्स में डिवाइड किया है, Gymnosperm और एंजियोस्पर्म। Gymnosperm मतलब अनावृत बीजी, एंजियोस्पर्म मतलब आवृत बीजी। मतलब अगर बीज नग्न है, सीड नेकेड है, तो उन्हें Gymnosperm या अनावृत बीजी कहेंगे। और सीड अगर ओवरी में बंद है, अगर सीड अंडाशय में बंद है, तब उसे एंजियोस्पर्म या आवृत बीजी कहेंगे। तो Gymnosperm, जिम्नोस का मतलब नेकेड, स्पर्मा का मतलब सीड। उसी तरीके से एंजियोस्पर्म, एंजियो का मतलब वेसल और रिसेप्टिकल, स्पर्मा का मतलब सीड। ठीक है, तो आपको क्या याद रखना है, अगर सीड नेकेड है तो Gymnosperm, और अगर सीड ओवरी वॉल से कवर्ड है तो एंजियोस्पर्म। अगर बीज नग्न है, वो पुष्पीय पौधों की तरह बीजों के समान अंडाशय में बंद नहीं होते, तब उसे Gymnosperm कहेंगे। और अगर बीज अंडाशय भित्ति से ढका हुआ है तब उसे एंजियोस्पर्म या आवृत बीजी कहेंगे। जिम्नोस्पर्म्स को फेनेरोगेम्स विदाउट ओवरी कहते हैं, अंडाशय रहित फेनेरोगेम्स कहा जाता है। ये सबसे सिंपल एंड प्रिमिटिव प्लांट्स हैं, सरल और आद्य पादप हैं। इसमें क्या मौजूद होता है? नेकेड ओव्यूल, बीज नग्न होता है, अंडाशय से घिरा हुआ नहीं होता। Seeds are not enclosed in ovaries. इनका ओरिजिन या उत्पत्ति पेलियोजोइक एरा, पेलियोजोइक महाकल्प में हुई थी। मीजोजोइक एरा के जुरासिक और क्रिटेशियस पीरियड में ये अर्थ पर मेन वेजिटेशन या मेन प्लांट्स थे।
मतलब डोमिनेंट कब थे? Jurassic and Cretaceous periods of Mesozoic era में। इसके लगभग 70 जेनरा और 725 स्पीशीज़ आज लिविंग मौजूद हैं। इसमें कुछ ऐसे ऑर्डर्स हैं जिनके अंदर सारे के सारे जो प्लांट्स हैं वो एक्सटिंक्ट मतलब लुप्त हो चुके हैं, जैसे साइकेडोफिलिकेल्स, बेनीटेल्स, कॉर्डिएटेल्स। आगे चलते हैं। कहाँ पर मौजूद हैं ये पादप? ये टेम्परेट और ट्रॉपिकल रीजन्स में मिलते हैं। ये उष्णकटिबंधीय व शीतोष्ण दोनों ही तरीके के एरिया में मिलते हैं और बहुत कम आर्टिक रीजन में मिलते हैं। ये एवरग्रीन ट्रीज और शर्ब्स हैं विद ज़ीरोफिटिक एडेप्टेशंस, सदाहरित वृक्ष अथवा क्षुप, और इन पौधों में मरुद्भिदी अनुकूलन मौजूद होता है। मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक है, मुख्य पादप शरीर बीजाणुभिद है और ये जो बीजाणुभिद है या स्पोरोफाइट है ये रूट, स्टेम और लीव्स में डिफ्रेंशिएटेड होता है, मूल, स्तंभ व पत्तियों में विभेदित होता है। अब सबसे पहले मूल की बात करें या जड़ की बात करें या रूट की बात करें तो यहाँ पर टैप रूट सिस्टम मिलता है, मूसला जड़ मौजूद होती है। अब टैप रूट क्या होती है? जो प्राइमरी रूट होती है उसको हम क्या कहते हैं? टैप रूट कहते हैं। ठीक है, कौन सी रूट? जो सीड से बनी है, रेडिकल से बनी है, रेडिकल से जो बनी हुई रूट है उस वो हम क्या कहेंगे? टैप रूट कहेंगे। और किसी भी कारण से अगर रेडिकल से बनी हुई रूट डिस्ट्रॉय हो जाए या आगे डेवलप नहीं हो और फिर जो रूट सिस्टम बने उसे हम क्या कहते हैं? एडवेंटिशियस रूट्स कहते हैं। तो यहाँ पर कैसी जड़ें हैं? टैप रूट्स, मूसला जड़ है। और उसके साथ साथ ही कुछ रूट्स में हमें सिम्बायोटिक एसोसिएशन देखने को मिलता है, कुछ जड़ों में सहजीविता देखने को मिलती है, जैसे कि साइकस के अंदर तो ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल, और जो पाइनस है उसके अंदर फंगस या कवक माइकोराइजा जो है उसका एसोसिएशन देखने को मिलता है। ठीक है, दोनों याद रखने हैं आपको कि एल्गी के साथ एसोसिएशन साइकस में तो वहाँ पे बनती है कोरोलॉइड रूट, और फंगस के साथ एसोसिएशन पाइनस में जिसे हम क्या कहते हैं? माइकोराइजा कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो रूट है वो कैसी है? डाई आर्क एंड पॉली आर्क है। कैसी रूट है?
द्वि आदि दारुक से बहु आदि दारुक दारुक तक की रूट्स मौजूद होती हैं और ये सभी रूट्स कैसी होती हैं? एग्जैक्ट कंडीशन में होती हैं, बहिरादि दारुक होती हैं, ठीक है। एग्जैक्ट का क्या मतलब होता है, बहिरादि आदि दारुक का क्या मतलब है कि जो प्राइमरी जाइलम है वो तो पेरिफेरी की तरफ होगा और जो मेटाजाइलम है वो कॉर्टेक्स की तरफ हो, सॉरी मेटाजाइलम जो है वो पिथ की तरफ होगा, ठीक है। अगर प्राइमरी जाइलम पेरिफेरी की तरफ हो तब उसे हम कैसी अवस्था कहते हैं? एग्जार्क या बहिरादिदारुक अवस्था कहते हैं। अब चलते हैं स्टेम पर। स्टेम यानी तना, यहाँ पर उधर्व मतलब इरेक्ट शाखित हो सकता है, लेकिन साइकस में कैसा है? अनब्रांच्ड, अशाखित है, ठीक है। और काष्ठीय होता है, वुडी होता है, ठीक है। या फिर जेमिया जैसी कुछ जेनरा में ये कंदील मतलब ट्यूबरस हो सकता है। हमेशा इसके तने पर लीफ स्कार या पर्ण दाग होते हैं। स्केल लीव्स जो होती हैं वो तने पर लगती हैं और जब झड़ती हैं तो पीछे जो स्कार छोड़ जाती हैं तब उसे क्या कहते हैं? लीफ स्कार या पर्ण दाग। वो हमेशा मौजूद होंगे Gymnosperm के स्टेम पर, स्तंभ पर, ठीक है। यहाँ पर जो लीव्स हैं वो डायमॉर्फिक होती हैं, द्विरूपी। द्विरूपी मतलब आ, दो तरीके की, जैसे कि साइकस है उसमें फोलियोज लीफ होंगी और साथ में शल्कीय पत्तियां भी मौजूद होंगी, ठीक है। फोलियोज लीव्स हमेशा कैसे होंगी? ग्रीन, सिंपल, निडल शेप्ड या पिनेटली कंपाउंड। फोलियोज लीफ यानी कि सामान्य जो पत्तियां वो कैसी होंगी? हरी, सरल, सू सूच्याकार, सूच्याकार या निडल शेप्ड किसमें? पाइनस में है। और पिच्छाकार संयुक्त पिन्नेटली कंपाउंड मतलब वो कहाँ है? साइकस में मौजूद है। तो ऐसी फोलियोज लीफ होंगी। और दूसरे प्रकार की जो पत्तियां यहाँ पे मौजूद हो सकती हैं वो हैं स्केल लीव्स, शल्कीय पत्तियां। ये सूक्ष्म पर्णपाती होती हैं, माइन्यूट और डेसिडुअस होती हैं। इफेड्रा में सिर्फ और सिर्फ शल्कीय पत्तियां ही पाई जाती हैं, ठीक है। अब इफेड्रा में सिर्फ एक तरीके की लीफ है ना, सिर्फ स्केल लीव्स हैं, तो वो कैसा है? मोनोमॉर्फिक, एक रूपी, ठीक है। लेकिन जहाँ पर दोनों तरीके की लीव्स हैं, फोलियोज भी हैं और स्केल भी हैं, तब उसको क्या कहेंगे? डायमॉर्फिक, द्विरूपी।
अब स्टेम जो है उसके कॉर्टेक्स में टैनी टेनिनीफेरस सेल्स मौजूद होती हैं, है ना। कॉर्टेक्स के अंदर कैसी सेल्स हैं? जिनके अंदर टैनिन मौजूद है। जो स्टेम है उसके अंदर कैसा वास्कुलर बंडल है? कोलेट्रल और ओपन। ओपन का मतलब क्या होता है? ओपन का मतलब होता है कि वहाँ पर जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम मौजूद है, ठीक है। अगर कैम्बियम मौजूद होगा तो वास्कुलर बंडल को हम कहेंगे ओपन, और अगर कैम्बियम मौजूद नहीं होगा ऐसे वास्कुलर बंडल को हम कहेंगे क्लोज। तो यहाँ पर हमेशा कैसा वास्कुलर बंडल है? ओपन, मतलब कैम्बियम की मौजूदगी हमेशा होगी। और इसका जो तने के अंदर कैसी कंडीशन है? कोलेट्रल। कोलेट्रल का अर्थ क्या होता है? कोलेट्रल का मतलब होता है फ्लोएम और जाइलम एक ही रेडियस पर मौजूद हो, है ना। जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस पे मौजूद हो, मतलब फ्लोएम जो है वो पेरिफेरी की तरफ हो, जाइलम जो है वो सेंटर की तरफ हो, ठीक है। अब जाइलम अगर सेंटर की तरफ है और ऐसी अवस्था में हम कह रहे हैं एग्जार्क कंडीशन, तो कैसी होगी कि प्राइमरी जाइलम तो बाहर की ओर होगा और मेटाजाइलम पिथ की तरफ होगा, ठीक है। ऐसी कंडीशन है एक्सार्क। तो क्या याद रखना है कि रूट में हमेशा कैसी अवस्था होगी? एक्सार्क। और स्टेम में हमेशा कैसी अवस्था होती है? एंडार्क, ठीक है। दूसरी, रूट में कैसा अरेंजमेंट है? रेडियल, मतलब जाइलम है और उसके पास में फ्लोएम होगा, जाइलम फ्लोएम जाइलम फ्लोएम, इस तरीके से। लेकिन स्टेम में कोलेट्रल बंडल होता है। कोलेट्रल मतलब बाहर की तरफ जाइलम फ्लोएम है और फ्लोएम के साथ ही, फ्लोएम के जस्ट नीचे जाइलम मौजूद है, ठीक है। आपको बात समझ में आ गई? वरना चित्र से हम बाद में जब इसकी एनाटॉमी पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगी, वरना आप प्लीज़ समझने की कोशिश करिए। रूट्स के अंदर रेडियल बंडल होता है, जाइलम होता है, जाइलम के पास में फ्लोएम, फ्लोएम के बाद वापस जाइलम, फिर इस तरीके से एक ही सर्कल में जाइलम फ्लोएम जाइलम फ्लोएम होंगे, ठीक है। हर एक रेडियस, एक रेडियस पे सिर्फ जाइलम, एक रेडियस पे सिर्फ फ्लोएम, ठीक है। जबकि स्टेम के अंदर कोलेट्रल कंडीशन है, मतलब फ्लोएम, फ्लोएम के जस्ट नीचे जाइलम, ठीक है। मतलब एक ही रेडियस पर फ्लोएम और जाइलम दोनों मौजूद होंगे।
यहाँ पर जो जाइलम है, उसके अंदर सिर्फ ट्रैकीड्स और जाइलम पैरेन्काइमा होता है, वेसल्स एब्सेंट होते हैं। नीटेल्स के अंदर वेसल्स भी मौजूद होते हैं। ट्रैकीड्स मतलब वाहिनिकाएँ और जाइलम पैरेन्काइमा दोनों क्या होंगे, मौजूद होंगे। और नीटेल्स को छोड़कर बाकी सभी गणों में, बाकी सभी ऑर्डर्स में जाइलम वाहिकाएँ या वेसल्स जो हैं वो एब्सेंट मतलब अनुपस्थित होते हैं। उसी तरीके से जो फ्लोएम है, फ्लोएम के अंदर सीव ट्यूब्स और फ्लोएम पैरेन्काइमा, चालनी नलिकाएँ और फ्लोएम पैरेन्काइमा मौजूद होती हैं। और नीटेल्स को छोड़कर बाकी सभी ऑर्डर्स के अंदर सह कोशिकाएँ, कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होती हैं। अब यहाँ पर सेकेंडरी ग्रोथ मौजूद है। देखिए हमने ऊपर अभी आपको बताया कि स्टेम के अंदर क्या है, ओपन वास्कुलर बंडल है। ओपन वास्कुलर बंडल क्यों है? क्योंकि वहाँ पर कैम्बियम मौजूद है जाइलम और फ्लोएम के बीच में। कैम्बियम का काम क्या है? सेकेंडरी ग्रोथ। तो यहाँ पर हमेशा द्वितीयक वृद्धि या सेकेंडरी ग्रोथ मौजूद है और हम यहाँ पर सुस्पष्ट वार्षिक वलय देखने को मिलते हैं, क्लियर एनुअल रिंग्स बनती हैं। एनुअल रिंग्स बनने का कारण क्या हो, होता है कि अगर जब सीज़न फेवरेबल होता है तब जो जाइलम में जो ट्रैकीड्स बन रहे हैं वो बड़े-बड़े बनेंगे, क्योंकि वहाँ पे खूब सारा उनको वाटर का कंडक्शन करना होता है। लेकिन जब टेम्परेचर सीज़न जो है वो फेवरेबल नहीं होता उस समय यही ट्रेकीड्स बिल्कुल छोटे-छोटे बनते हैं, क्योंकि वाटर का उतना ट्रांसपोर्टेशन उस समय नहीं हो पा रहा। तो इस वजह से एक डिस्टिंक्ट हर साल में एक डिस्टिंक्ट छः महीने के लिए अलग और छः महीने के लिए अलग बनेगा, तो डार्क और लाइट की डिस्टिंक्ट रोज़ बन जाती हैं, जिससे प्लांट की एज भी पता की जा सकती है। उन्हें हम क्या कहते हैं, एनुअल रिंग्स कहते हैं। अब जो सेकेंडरी ग्रोथ हो रही है उससे क्या बनेगा, वुड बनती है, कास्ट बनती है। यहाँ पर दो तरीके की कास्ट होती हैं, वुड होती है मैनोजाइलिक और पिक्नोजाइलिक। ठीक है, तो पिक्नोजाइलिक कैसी होती है, compact strong wood with large amount of xylem tracheids और wood and small amount of cortex and pith with little parenchyma. ठीक है, जबकि मैनोजाइलिक कंडीशन जैसे कि साइकस में मिलती है उसमें क्या है, non compact wood, large amount of parenchyma, large pith and cortex mix with less amount of xylem tracheids और वुड। ठीक है, तो सॉफ्ट वुड होगी मैनोजाइलिक और हार्ड वुड होगी पिक्नोजाइलिक।
तो मैनोजाइलिक कैसी है? इस प्रकार की काष्ठ में पिथ व कॉर्टेक्स सुविकसित तथा मज्जा रश्मियाँ चौड़ी होने के कारण काष्ठ संहत नहीं होता, नॉन कॉम्पैक्ट, जैसा कि साइकस में। और पिथ व कॉर्टेक्स अत्यधिक न्यूनकृत होते हैं, मज्जा रश्मियाँ अपेक्षाकृत कम होती हैं, अतः इस प्रकार का काष्ठ में जाइलम तत्व सघन रूप से व्यवस्थित होता है। तो सघन रूप से व्यवस्थित है, कॉम्पैक्ट है, तो इसी वुड किसमें मौजूद है? पाइनस में। आपसे मैनोजाइलिक और पिक्नोजाइलिक में क्या डिफरेंस है, ये शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता जा सकता है, इसलिए इसे ठीक से याद करें। लीफ जो है उनके बाहर हमेशा थिक क्यूटिकल होगी। देखिए सबसे पहला पॉइंट हमने पढ़ा था, जीरोफिटिक अडेप्टेशंस दिखाते हैं ये पौधा, मरुद्भूति अनुकूलन दिखाते हैं, तो थिक क्यूटिकल का मौजूद होना, धसे हुए रंध्र, संकन स्टोमेटा का मौजूद होना, ये किसके लक्षण हैं? जीरोफिटिक करेक्टर्स हैं। यहाँ पर जो पर्ण मध्योतक होता है, मीजोफिल होता है, वो स्पंजी और पैलिसाइड सेल्स में डिवाइड डिफ्रेंशिएटेड हो सकता है, और पाइनस के अंदर ये अनडिफ्रेंशिएटेड भी होता है, मतलब सिर्फ मीजोफिल सेल्स होंगी पाइनस में, जबकि साइकस के अंदर स्पॉन्जी पैरेन्काइमा और पैलिसेड सेल्स में डिफ्रेंशिएशन मिलता है। अधिकांश जो Gymnosperm है उनमें लेटरल वेन्स एब्सेंट होती हैं, पार्श्व शिराओं का अभाव होता है। अब पार्श्व शिराएँ नहीं हैं तो पत्तियों तक भोजन कैसे पहुंचेगा, मतलब लीफ लेट जो है वहाँ पे भोजन कैसे पहुंचेगा? तो यहाँ पर ट्रांसफ्यूजन टिश्यू मौजूद होता है, संचरण उत्तक मौजूद होता है, और उसका काम होता है लेटरल ट्रांसलोकेशन, मतलब पार्श्व स्थानांतरण। अब हम आगे चलते हैं, इसके रिप्रोडक्शन की बात करें तो ये प्लांट्स हीट्रोस्पोरस हैं, विषम बीजाणुक हैं, मतलब गुरु व लघु बीजाणु धानियाँ बनाएंगे, मेगा एंड माइक्रोस्पोरेंजिया बनाते हैं। तो ये जो माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे वो किस पर लगते हैं? माइक्रोस्पोरोफिल पर लगते हैं, और ये माइक्रोस्पोरोफिल के जो ग्रुप होता है उसको हम क्या कहते हैं? मेल कोन। ठीक है, और मेल कोन हमेशा कैसा होगा? कॉम्पैक्ट होगा। जबकि जो फीमेल कोन है वो जो है लूज भी हो सकता है, लूजली अरेंज भी हो सकता है। पर आपको क्या याद रखना है कि जो गुरु और लघु बीजाणु धानियाँ हैं वो किस पर मौजूद होती हैं? गुरु व लघु बीजाणु पर्णों पर, मेगा और माइक्रोस्पोरोफिल पर। मेगा और माइक्रोस्पोरेंजिया मेगा या माइक्रोस्पोरोफिल पे मौजूद होंगे, और वो क्या बनाएंगे? एक कॉम्पैक्ट कोन बनाएंगे या स्ट्रोबिलस बनाएंगे।
गुरु और लघु बीजाणुधानियाँ, गुरु व लघु बीजाणु पर्णों पर मौजूद होंगी और उनसे वो सघन शंकु अथवा स्ट्रोबिलस बनाएँगे। ठीक है, शंकु एक बीजाणुधानीय भी हो सकते हैं, मोनोस्पोरेंजिएट भी हो सकते हैं, मतलब यूनिसेक्सुअल, एक लिंगी। लेकिन कुछ स्पीशीज़ के अंदर ये बायस्पोरेंजिएट भी होते हैं। इफेड्रा की कुछ स्पीशीज़ में द्विबीजाणुधानीय शंकु या बायस्पोरेंजिएट कोन भी मिलते हैं। अब मेल कोन जो है हमने बात की वो हमेशा कॉन्टैक्ट कॉम्पैक्ट ही होगा और इसका डेवलपमेंट यूस्पोरेंजिएट होता है। अब यहाँ पर जो माइक्रोस्पोर है वो किस अवस्था में लिबरेट हो रहा है वो एक बात है पढ़ने की। अगर थ्री सेल स्टेज में जैसे साइकस में, फोर सेल स्टेज पाइनस में और फाइव सेल स्टेज इफेड्रा में। फीमेल कोन जो है वो ज़्यादातर तो कॉम्पैक्ट ही होता है, लेकिन कभी-कभी जैसे साइकस के अंदर वो लूज भी हो सकता है या फ्री भी हो सकता है। इसके बाद इन ये जो गुरु बीजाणुधानी है उसके अंदर जो बीजाणु या ओव्यूल होता है वो कैसा होता है, नग्न होता है। नग्न होता है का मतलब उसके बाहर ओवरी मौजूद नहीं होती। और ये बीजाणु कैसा होता है, ऑर्थोट्रोपस होता है। ऑर्थोट्रोपस का मतलब क्या होता है कि माइक्रोपाइल जो होता है वो अपेक्स पे होता है। ठीक है, completely straight ovule with micropyle at the apex, Riju प्रकार का होगा। और ये यूनिटेगमिक होता है, एक अध्यावरणी होता है। सिर्फ नीटेल्स के अंदर देखिए, नीटेल्स में आपको हर जगह डिफरेंस याद रखना है। जाइलम के अंदर बाकी कहीं पर भी वेसल्स मौजूद नहीं हैं, लेकिन नीटेल्स में मौजूद हैं। फ्लोएम में देखें तो कहीं पे भी कंपेनियन सेल मौजूद नहीं है, बस नीटेल्स में मौजूद है। उसी तरीके से सिर्फ नीटेल्स के अंदर ही जो बीजाणु है मतलब ओव्यूल है वो बायटेगमिक है, द्विअध्यावरणीय, और बाकी सभी में ये एक अध्यावरणी यानी यूनिटेगमिक है, एक ही इंटेग्यूमेंट मौजूद होता है। किसके बाहर? ओव्यूल के बाहर, उसकी प्रोटेक्शन के लिए। अब ये जो एक ही इंटेग्यूमेंट है, सिंगल इंटेग्यूमेंट है, ये थ्री लेयर्ड होता है, तीन परतों में विभेदित होता है। जो इनर और आउटर होती हैं वो फ्लैशी होती हैं, बाहरी व अंतः परतें मांसल होती हैं, और मध्य परत मतलब मिडल लेयर स्टोनी होती है, अष्ठिल होती है। ठीक है, अब आर्किगोनियम एक सिंगल एग से बना हुआ है और उसमें सिर्फ एक वेंट्रल कैनाल सेल है, नेक कैनाल सेल्स एब्सेंट होती हैं। एक अंड है और अंडदा नाल कोशिका है, ठीक है? ग्रीवा नाल कोशिका यहाँ पर मौजूद नहीं होती। ये दोनों ग्रीवा नाल कोशिकाएँ ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स में मौजूद थी, Gymnosperm में ये नहीं मौजूद है। पॉलिनेशन विंड द्वारा होता है। पोलन ग्रेन्स का जो पहुँचते हैं कहाँ पर? एग पर पहुँच मतलब आर्किगोनिया के पास पहुँचेंगे, वो किससे पहुँचेंगे? विंड से, वायु परागित हैं ये। और फर्टिलाइजेशन सिफेनोगैमिक है। सिफेनोगैमिक मतलब पोलन ट्यूब बनती हैं यहाँ पर, ठीक है। और पोलन ट्यूब हॉस्टोरियल भी हो सकती हैं जैसे कि साइकस में, और स्पर्म कैरियर भी हो सकती हैं जैसे कि पाइनस में। चूषकांग जैसी होंगी, नलिका चूषकांग बनाएगी साइकस में, और युग्म वाहक होगी, युग्मक वाहक होगी पाइनस के अंदर, ठीक है। पर हमेशा कैसा है? सिफेनोगैमस है, मतलब पोलन ट्यूब्स बनेंगी। अब उसके बाद हम आगे चलें, जाइगोट बनेगा, ठीक है। फर्टिलाइजेशन जब होगा एग और मेल गैमेट का, तब क्या होगा? जाइगोट बनेगा। अब ये जो जाइगोट है इसके रिपीटेटिव डिवीजन से क्या बनेगा? एम्ब्रियो, भ्रूण बनेगा। और भ्रूण यहाँ पर कैसा होता है? मीरोब्लास्टिक, अंशभाजी, मतलब भ्रूण जो है वह युग्मज के केवल एक भाग, आधारीय भाग से ही विकसित होता है। Embryo develops from only from only a part, मतलब only basal part of the zygote. यहाँ पर जो दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात एंजियोस्पर्म से डिफरेंस हमने बताया था ना कि ओव्यूल के बाहर ओवरी मौजूद है या नहीं है, इससे आवृत बीजी या अनावृत बीजी, Gymnosperm या एंजियोस्पर्म में डिफरेंशिएशन हो रहा है। दूसरा देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखने के लिए कि Gymnosperm में जो एंडोस्पर्म फॉर्मेशन है वो बिफोर फर्टिलाइजेशन हो जाता है, ठीक है। अब बिफोर फर्टिलाइजेशन हो गया तो एंडोस्पर्म कैसा होगा? हेप्लॉइड, अगुणित होगा। लेकिन जो हमारे एंजियोस्पर्म्स हैं वहाँ पर एंडोस्पर्म फॉर्मेशन आफ्टर फर्टिलाइजेशन होता है, निषेचन के बाद होता है, और इस वजह से वहाँ पर न, न, क्या बोलते हैं, ट्रिप्लॉइड होता है। अब ट्रिप्लॉइड की हिंदी मुझे नहीं पता, I am sorry, but triploid होता है वहाँ पर एंडोस्पर्म, और यहाँ पर कैसा है? हेप्लॉइड है। भ्रूणपोष का विकास निषेचन से पूर्व होता है और और इसके वजह से भ्रूणपोष कैसा होता है? अगुणित होता है।
ठीक है, अब हम आगे चलें तो एम्ब्रियो जो है वो एंडोस्कोपिक होता है। एम्ब्रियो एंडोस्कोपिक होता है, मतलब shoot apex is directed opposite to the micropyle. यहाँ पर पॉली एम्ब्रियोनी देखने को मिलती है। पॉली एम्ब्रियोनी का मतलब बहुभ्रूणता, और ये जो बहुभ्रूणता है वो दो तरीके से हो सकती है, या तो एक से अधिक एग्स का फर्टिलाइजेशन हो, मोर देन वन एग का फर्टिलाइजेशन हो, या क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी, मतलब जब जायगॉट बन गया उसके बाद उसके डिवीजन की वजह से बहुत सारे एम्ब्रियो बन गए हैं, बहुभ्रूणता देखने को मिल रही है, तो उसे क्या कहेंगे, क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी कहेंगे। अब ओव्यूल नेकेड है और लेकिन उसके बाहर सीड कोट होगा, सीड के बाहर सीड कोट जरूर मौजूद होता है, फ्रूट भले ही ना बने। फ्रूट किससे बनता है, ओवरी से, है ना, तो फ्रूट तो यहाँ नहीं बनेगा, लेकिन सीड कोट मौजूद होगा क्योंकि इसमें के बाहर इंटेग्यूमेंट मौजूद हैं। सीड जो है वो तीन फेजेस को दर्शाता है। कौन कौन सी, देखिए, इंटेग्यूमेंट और न्यूसिलस जो मौजूद है वो मदर स्पोरोफिटिक फेज का है, है ना, और एंडोस्पर्म जो बना, भ्रूण पोष जो बना वो अगुणित है ना, वो गैमेटोफिटिक है। और एम्ब्रियो जो है अब जो बन, एम्ब्रियो जो बना नया वो किससे बना एम्ब्रियो, जायगोट से। और जायगोट किससे टू टू एन अवस्था में आया, मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन से, इसलिए अब ये क्या है, नेक्स्ट स्पोरोफिटिक जनरेशन को दिखाता है। ठीक है, तो एक ही सीड के बाहर जो इंटेग्यूमेंट या बाहर न्यूक्ली न्यूसिलस है वो क्या है, जो पुराना पादप है, मेन पादप जो जिसे कहते हैं पेरेंट है, उसके उससे बना हुआ, तो मदर स्पोरोफिटिक फेज को दर्शा रहा है। लेकिन एंडोस्पर्म गैमेटोफिटिक है, सिर्फ हैप्लॉइड है, है ना, और एम्ब्रियो, अब जो एम्ब्रियो बना वो जायगोट का, जायगोट से बन रहा है, इसलिए नेक्स्ट स्पोरोफिटिक फेज को दिखाता है। तो इन पौधों में या Gymnosperm के अंदर सु-, सुस्पष्ट पीढ़ी एकांतरण देखने को मिलता है, क्लियर ऑल्टरेशन ऑफ जनरेशन देखने को मिलता है, जिसमें डोमिनेंट क्या है, द्विगुणित बीजाणुभिद प्रावस्था। ठीक है, डिप्लॉइड स्पोरोफिटिक स्टेज क्या है, डोमिनेंट है, और अगुणित युग्मोभिद प्रावस्था मतलब कि हैप्लॉइड गैमेटोफिटिक स्टेज जो है वो रिड्यूस हो गई है, न्यूनीकृत हो गई है। ठीक है, गैमेटोफाइट जो है अब स्पोरोफाइट पे डिपेंडेंट है। युग्मोभिद प्रावस्था बीजाणुभिद प्रावस्था पर आश्रित होती है। धन्यवाद।